Welcome back everyone. इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड के बीच होने वाले पहले टी ट्वेंटी मैच के बारे में। ऑस्ट्रेलिया की टीम से भी आपको मालूम होगा वेस्ट इंडीज के मैचेस थे और वेस्ट इंडीज की सीरीज हमारे लिए काफ़ी अच्छी गई थी। वेस्ट इंडीज का जो तीसरा टी ट्वेंटी मैच था उसके अंदर मैंने विन किए थे उनसठ लाख रुपए।
पे, जिसका मैंने प्रूफ भी शेयर किया था Telegram पे भी और वीडियो में भी बताया था, जो लोग जुड़े हुए उनको मालूम भी होगा। और उसके अलावा एक और चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा, उस वीडियो में ना दस हज़ार का कंफर्म गिव अवे था, जिनके विनर्स मैंने अनाउंसमेंट कर दिए थे और उनको आज प्राइज मिल जाएगा। और अगर आप इस वीडियो को पूरा देखते हो तो इस वीडियो में आप सबके लिए फ्री गिव अवे भी रहने वाला है। प्लस में इस मैच के कौन ट्रंप कार्ड है, कौन कौन प्लेयर खेलेंगे, न्यूजीलैंड की क्या प्लेइंग इलेवन है, बैटिंग ऑर्डर क्या है, वेन्यू का कैसा रिकॉर्ड है, प्लेयरों का हेड टू हेड स्टेट्स कैसा है, रिसेंट फॉर्म कैसी है, सारी चीज़ें मैं आपको वीडियो के अंदर बताऊंगा। ओवरऑल वीडियो देखने पे आपको बहुत फ़ायदा होगा, जिसमें सबसे बड़ा फ़ायदा मैं आपको बताने वाला हूं कि जो लोग पूरा कंटिन्यू इस वीडियो को देखेंगे उनके लिए इस वीडियो में गिव अवे भी रहने वाला है, जो आप बहुत ही आसानी से विन कर सकते हो। क्या करना होगा उसके लिए वो मैं आपको आगे बताऊंगा, लेकिन इतना ध्यान रखना गिव अवे केवल उन लोगों के लिए है जो कि चैनल के सब्सक्राइबर्स है, और अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर देना और वीडियो को भी लाइक कर देना। टारगेट रखते हैं इस वीडियो में कम से कम तीन हज़ार लाइक्स का, और मुझे पूरी उम्मीद है तीन हज़ार लाइक्स जरूर होंगे, ठीक है। तो जो भी मेरा भाई वीडियो देख रहा है लाइक जरूर करके जाना, ठीक है। अब ये पाँच हज़ार का गिव अवे है, ये ईयरबड्स का गिव अवे है, ये कैसे आप विन करोगे वो मैं आपको आगे बताने वाला हूँ। सबसे पहला इंपॉर्टेंट पॉइंट ये, देखिए इस मैच की फाइनल टीम जो होगी ना, जिसके साथ मैं इन्वेस्टमेंट करूंगा, वो आप लोगों को Telegram चैनल पे मिलने वाली है, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और कॉमेंट बॉक्स में मैंने दिया हुआ है। और एक चीज़ ये भी ध्यान रखना, इस मैच की जो पिच रिपोर्ट होगी ना, क्योंकि आप सबको पता है फैंटेसी यूजर्स के लिए सबसे जो इंपॉर्टेंट चीज़ है टीम बनाने में, सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, पिच रिपोर्ट ही है कि भाई कहाँ पे मैच हो रहा है, बैटिंग अच्छी होगी, बॉलिंग अच्छी होगी, उस हिसाब से टीम बनती है। तो वो मैं आपको देने वाला हूँ Telegram चैनल पे। और जो भी अपडेट्स होंगे प्लेइंग इलेवन में, मान लो कोई चेंज होता है, पिच की कंडीशन तो बता ही दूंगा मैं, और फाइनल टीम वगैरह, ये सब आपको अपडेट आफ्टर टॉस Telegram पे ही मिलने वाला है। तो Telegram पे ज्वाइन करने के दो तरीके हैं, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक और कमेंट बॉक्स में लिंक। बात करते हैं इस मैच के बारे में, बट उससे पहले जिसने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें, क्योंकि बहुत सारी ऐसी वीडियोज़ हैं जिनमें आपको गिव अवेज भी मिलेंगे, जो पहला लाइक और कमेंट, दूसरा लाइक और कमेंट और तीसरा लाइक और कमेंट करते रहते हैं। इस वीडियो में भी था, लेकिन वो मैंने आपको अभी नहीं बताया, आगे मैं ये चीज़ भी बताऊंगा कि इस वीडियो में कौन गिव अवे के विनर वगैरह सब आपको सब पता लगेगा, पूरा कंटिन्यू देखो। नाउ सबसे पहले हम बात करते हैं इन्वेस्टमेंट की। तो मेरे भाई जिस बंदे ने लीग इलेवन एप्लीकेशन को डाउनलोड नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया हुआ है, क्योंकि इस मैच में इन्वेस्टमेंट आपको जो करना है ना वो लीग इलेवन पे करना है। एक बेहतरीन फैंटेसी एप्लीकेशन जहां मेरी खुद की विनिंग पंद्रह करोड़ से ज़्यादा की है, खुद की विनिंग जो मैं आपको शेयर भी करता रहता हूं। और कल भी पीएसएल के अंदर मैंने दस लाख से ज़्यादा का इन्वेस्टमेंट किया, और करता इसलिए हूं क्योंकि ये जो एप्लीकेशन है ना, यहाँ पे आपको कंपटीशन बहुत कम देखने को मिलेगा, एंट्री फीस Dream11 के कंपेयर में बहुत ही कम, कोई जीएसटी वगैरह नहीं है, तो बहुत अच्छा एप्लीकेशन है। जिसने भी डाउनलोड नहीं किया डाउनलोड कर लेना। हर संडे टू संडे मेरी तरफ से मोबाइल के गिव अवे भी यहाँ पे आते रहते हैं। अब देखिए सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पे मैच के बारे में। तो जैसा कि आपको बताइए कि पहला टी ट्वेंटी मैच होगा ये, तो ये मैच खेला जाएगा वेलिंगटन स्काई स्टेडियम न्यूजीलैंड। देखिए ये चीज़ मैं क्लियर कर दूं कि जो ऑस्ट्रेलिया की टीम है ना, ये न्यूजीलैंड गई है, ठीक है। ऑस्ट्रेलिया की टीम न्यूजीलैंड गई है, ये न्यूजीलैंड का दौरा है, ठीक है। ऑस्ट्रेलिया का दौरा है न्यूजीलैंड के अंदर। पहला मैच होगा ये, और ये मैच लाइव आप देख सकते हो हॉट स्टार के ऊपर, और बाकी कोई भी स्ट्रीमिंग ब्रॉडकास्ट जहां भी होंगे मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। मोस्ट प्रोबेबली या तो अमेजॉन प्राइम पे होंगे, क्योंकि न्यूजीलैंड के मैचेस अमेजॉन प्राइम पे भी आते हैं, और या फिर हॉट स्टार पे तो कंफर्म होंगे ही होंगे। दो ही मतलब ब्रॉडकास्ट मतलब एप्लीकेशन से इनके जो मोस्ट लाइकली ये दो ही मतलब करते हैं न्यूजीलैंड के, तो आप किसी भी मैच को उठा के देख लो अमेजॉन प्राइम करता ही करता है इनका, ठीक है। अब हम बात करते हैं सबसे पहले इस वेन्यू की। सो गाइस देखिए पिछले जो कुछ मैचेस यहाँ पे खेले गए ना, उसमें ऑस्ट्रेलिया न्यूजीलैंड ये इसी सीरीज, मतलब जैसे ये टी ट्वेंटी सीरीज है ना, इससे पहले भी इस वेन्यू पे टी ट्वेंटी सीरीज इन दोनों ही टीमों की हुई थी। तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा ऑस्ट्रेलिया न्यूजीलैंड का यह मैच था जिसमें न्यूजीलैंड की टीम मैच जीती थी। फिर ऑस्ट्रेलिया न्यूजीलैंड का यहाँ ऑस्ट्रेलिया मैच जीती। ओवरऑल पिछले चार मैचेस में अगर आप स्कोर पैटर्न देखोगे ना, इंडिया का भी मैच हुआ था तो 150 प्लस का स्कोर हो रहा है, तो यानी कि आप लोग उम्मीद लगा सकते हो एक बैलेंस विकेट, और बाकी फाइनल पिच रिपोर्ट बताई देगी कि भाई किस तरीके का विकेट रहने वाला है। एक्सपेक्टेड है 160 से 170 का एवरेज स्कोर, मतलब इतना तो बनना ही चाहिए, चाहे फिर न्यूजीलैंड बैटिंग करे चाहे ऑस्ट्रेलिया बैटिंग करे। बस ये थोड़ा सा डिफरेंस होगा क्योंकि होम ग्राउंड है न्यूजीलैंड की टीम का, तो न्यूजीलैंड का कोई भी एक हिटर टिक गया तो वो स्कोर को 200 प्लस भी ले जा सकता है। जैसे मान लो कोई भी भाई हिटिंग के मामले में आपको पता है जिसका दिन रहता है वो कुछ भी कर सकता है। और फिर प्लस पॉइंट क्या है, न्यूजीलैंड के प्लेयरों का ये होम ग्राउंड भी है, और इसीलिए पहले तो एक बार ये चलता था कि ऑस्ट्रेलिया न्यूजीलैंड में क्या होता कि Australia one sided strong team रहती, लेकिन अब क्योंकि होम ग्राउंड न्यूजीलैंड का है, न्यूजीलैंड के प्लेयरों का मतलब होम ग्राउंड है, तो अब जो है ना आप लगभग मान लो सिक्सटी फोर्टी का आंकड़ा आ चुका है, जिसमें सिक्सटी परसेंट ऑफ विनिंग चांसेस जो है न्यूजीलैंड के हैं और ऑस्ट्रेलिया के आप मान लो चालीस परसेंट, ठीक है। और ये इसलिए क्योंकि इनका होम ग्राउंड है। उसके अलावा देखिए जो पहला मैच यानी कि आखिरी मैच यहाँ पे खेला गया था ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड का, इसमें टोटल विकेट गए थे ग्यारह, जिसमें पेसर्स ने लिए थे सात विकेट और स्पिनर्स ने चार। न्यूजीलैंड के मोस्ट ऑफ द ग्राउंड्स पे आपको स्पिनर्स का कोई काम देखने को नहीं मिलेगा। यहाँ पे आपको जैसे इंग्लैंड में होता है, न्यूजीलैंड में पेसर्स, केवल पेसर्स का काम है। आपको मैं बोलूंगा जो भी टीम पहले बॉलिंग करे उनके डेथ बॉलर मस्ट नीडेड होंगे, इवन वाइस कैप्टन बना सकते हो, इतनी और बता दूं। स्पिनर्स का काम ज़्यादा नहीं है, ये चीज़ आप ध्यान रख के चलना। उसके बाद पिच रिपोर्ट की देखिए मैं आपको बता चुका हूँ, Telegram पे इन्फॉर्म कर दूंगा। बारिश के चांस कोई है नहीं। आ, ये फॉर्म है ऑस्ट्रेलिया की टीम, अभी आपको बताया कि टी ट्वेंटी सीरीज जीत के आ रही है, हालांकि आखिरी मैच हारी थी वो। आ, बाकी न्यूजीलैंड की टीम की फॉर्म टी ट्वेंटी में बहुत अच्छी है। और एक बात ये ध्यान देना, मैंने आपको बोला ना कि पेसर्स यहाँ पे इंपॉर्टेंट होते हैं। ऐसा हो सकता है कि यहाँ पे स्पिनर्स पूरे विकेट ले जाए, लेकिन भाई मैं वही चीज़ आपको बताता हूँ जो जनरली यहाँ पे होती है। स्पिनर्स बहुत ही कम केसेस में विकेट लेते हैं। अब मेरे इस बोलने पे हो सकता है कि पूरा गेम स्पिनर्स के हाथ में चला जाए, तो ये चीज़ मेरी नहीं होगी या अनएक्सपेक्टेड कुछ चीज़ें होती है। जैसे मान के चलो अभी अफगानिस्तान की टीम है, ठीक है, इंडिया से मैच खेल रही है, तो आपको पता होगा एक मैच था जिसमें चार विकेट पावर प्ले में चले गए। तो कुछ कुछ चीज़ें ना अनप्रेडिक्टेबल होती है, अगर वो चीज़ होती है तो मैं बोलूँगा नहीं, वरना मोस्ट ऑफ द टाइम आपको पिच रिपोर्ट के हिसाब से टीम बनाओगे, आप विन करोगे, ये कंफर्म गारंटी है, ठीक है। अब प्लेइंग इलेवन की अगर हम बात करते हैं तो Finn Allen most likely Devon Conway के साथ ओपन करेगा, फिर Will young है, फिर ग्लेन फिलिप्स है, फिर मार्क चैपमैन है, रचिन रविंद्रा, रविंद्रा ओपन भी कर सकता है, वन डाउन भी आ सकता है। बाकी मैंने इसलिए मेंशन किया है क्योंकि Will Young proper one down वाला है और फिन एलन को ओपनिंग से कोई हटा नहीं सकता है। रचिन रविंद्रा का बैटिंग ऑर्डर फाइनल क्या होगा ये मैं आपको Telegram Channel पे इन्फॉर्म कर दूंगा। उसके बाद मिचेल सेंटनर है, then Adam मिल्ने, वहीं पे ईश सोढ़ी, लोकी फर्ग्यूसन के साथ टीम साउदी। काफ़ी सॉलिड टीम है, काफ़ी तगड़ी टीम है। इनकी अगर हम बात करते हैं मेन बॉलर्स की कि कौन कौन से ऐसे बॉलर है जो चार ओवर करेंगे, देखिए पॉसिबिलिटी जिनकी चार ओवर की ज़्यादा है उसमें टीम साउदी फर्स्ट चॉइस होंगे, एडम मिल्ने सेकंड चॉइस होंगे और थर्ड नंबर पे लोकी फर्ग्यूसन। अगर स्पिनर्स को हेल्प होती है तो लोकी फर्ग्यूसन पहला बंदा होगा जिसके ओवर्स कट होंगे, वैसे चांसेस काफ़ी कम है। ये तीन के बाद चौथे ऑप्शन में मिचेल सेंटनर और फिर बचे ये रचिन रविंद्रा और ईश सोढ़ी। और अगर सामने लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन अगर ज़्यादा है तो उस केस में आपको ग्लेन फिलिप्स भी बॉलिंग करता हुआ नजर आ सकता है। अगर हम लेफ्टी राइटी यहाँ पे काउंटिंग करते हैं तो देखिए लेफ्ट हैंडेड में Mark Chapman, Will Young, Rachin Ravindra, Santner, चार प्लेयर है जिसमें टॉप फाइव के अंदर दो बैट्समैन है। तो यानी कि आपको सामने वाली टीम से जो भी ऑफ स्पिनर है ना वो कंफर्म टीम में लेना है, क्योंकि चार लेफ्ट हैंडेड है और चारों तगड़े हैं। सेंटनर भी अच्छी बैटिंग कर लेता है, रचिन रविंद्रा लोग कैप्टन लेके आएंगे, डिवॉन कॉनवे ओपन करेगा और ये मार्क चैपमैन तो चलो नीचे आएगा, लेकिन फिर भी मैं आपको बोलूंगा कि सामने वाली टीम का ऑफ स्पिनर मस्ट नीडेड होगा, ध्यान रख के चलना। लेग स्पिनर का काम थोड़ा कम और ऑफ स्पिनर का काम थोड़ा ज़्यादा होगा। पावर प्ले और डेथ की अगर हम बात करते हैं तो एडम मिल्ने, लोकी फर्ग्यूसन और टीम साउदी, ये तीनों प्लेयर मिलकर पावर प्ले को फिनिश करेंगे। Ferguson most likely team Southee के साथ कंफर्म, लगभग कंफर्म मान लो डेथ में आएगा, और बेन सियर्स और जोश क्लार्कसन इनके बेंच के प्लेयर्स हैं। अब हम प्लेयरों का रिकॉर्ड देखते हैं कि वेन्यू पे किस प्लेयर का कैसा रिकॉर्ड है और जो ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट इन्होंने मैचेस खेले उसमें किस बंदे ने कैसा परफॉर्मेंस दिखाया हुआ है। तो सबसे पहले इनके ओपनर प्लेयर डिवॉन कॉनवे और फिन एलन की हम बात करते हैं, जिनकी रिसेंट फॉर्म फिन एलन की सबसे तगड़ी चल रही है। अभी इनका न्यूजीलैंड का मैच था, आपको पता होगा, सीरीज चल रही थी पाकिस्तान से, उसमें भी इस बंदे ने कमाल धमाल की परफॉर्मेंस दिखाई थी और ये जो वन थर्टी का स्कोर है, बहुत ही मतलब ओवरऑल आप ये मान लो कि काफ़ी अच्छी फॉर्म में और बंदे का ये होम ग्राउंड है, मच नीडेड प्लेयर है। इवन मैं ये भी कह सकता हूँ कि ये ट्रंप कार्ड प्लेयर होगा। बस ये है कि जो सामने वाली टीम की बॉलिंग है वो काफ़ी ज़्यादा सॉलिड है, तो अगर ये हर बॉल पे फोर सिक्स मारना चाहा तो विकेट्स के चांस ज़्यादा हो जाएंगे, ठीक है। बाकी ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट इनका 42 का स्कोर पहले से है। इस वेन्यू पे इस बंदे का पहला टी ट्वेंटी का मैच होगा, जो पहले के मैचेस हुए थे वो अलग वेन्यू था, ठीक है। डिवोन कॉनवे की हम बात करते हैं तो कॉनवे का रिकॉर्ड अगेंस्ट ऑस्ट्रेलिया अच्छा ही मान लो आप, और कॉनवे क्या है विकेट कीपिंग भी करेगा, तो भाई मतलब टीम में तो कंफर्म लेना है। कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए फिर भी एक बार आप सोच सकते हो कि बनाओ ना बनाओ, बट टीम में हंड्रेड परसेंट टीम में लेना है। वेन्यू पे इन्होंने दो मैच तीन मैच खेले जिसमें दो में अच्छी नहीं है, एक में फ्लॉप है। Will young की हम बात करते हैं तो अगेंस्ट ऑस्ट्रेलिया इस बंदे का पहला मैच होगा। टीम के अगेंस्ट इन्होंने ये सॉरी वेन्यू पे इन्होंने जो है ना तीन मैच खेले जिसमें छत्तीस, तीस और नौ रन का स्कोर है। ग्लेन फिलिप्स की हम बात करते हैं तो ग्लेन फिलिप्स का रिकॉर्ड मतलब ओवरऑल एवरेज मान लो, लेकिन फिलिप्स एक ऐसा प्लेयर है जो कभी भी गेम चेंज कर सकता है। अगर इनका टॉप ऑर्डर फ्लॉप हो जाता है ना, जैसे फिन एलन, कॉनवे और Will young, ये अगर जल्दी चले जाते हैं तो ये मैं गारंटी से बोल सकता हूं कि अगर कोई प्लेयर टिका रहेगा मैदान पे आखिरी मूवमेंट तक तो वो ग्लेन फिलिप्स रहेगा। फिलिप्स का आप टीम में कंफर्म लेना अगर टीम ये पहले बैटिंग करती है तो, क्योंकि अच्छा प्लेयर है और अगर सामने लेफ्टी है तो हंड्रेड परसेंट ले लेना, ठीक है। उसके बाद हम बात करते हैं यहाँ से बाकी प्लेयरों की, तो मार्क चैपमैन और रचिन रविंद्रा है। रचिन रविंद्रा का ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट पहला टी ट्वेंटी मैच होगा और इस वेन्यू पे भी पहला मैच होगा। मार्क चैपमैन का रिकॉर्ड ओवरऑल एवरेज सा रहा है। Then उसके बाद मिचेल सैंटनर है। सैंटनर की अगर हम बात करते हैं तो वेन्यू पे भी अच्छा खासा रिकॉर्ड है और अगेंस्ट भी अच्छा खासा रिकॉर्ड है, और सैंटनर भी लगभग सबके पास आएगा, सबके पास के अलावा यूजर्स इनको कैप्टन भी लेके आएंगे, बट मैं सजेस्ट करूंगा एज अ नॉर्मल प्लेयर ज़्यादा बेहतर होगा। उसके बाद एडम मिलने हैं, ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट दो मैच खेला है, दोनों में फ्लॉप है। लेकिन देखिए ये चीज़ ध्यान दो कि वेन्यू का किस तरीके का इंपैक्ट पड़ता है। अब यहाँ पे देखिए इस वेन्यू पे इन्होंने दो ही मैच खेले, ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट भी दो मैच है लेकिन टोटली फ्लॉप है, लेकिन इस वेन्यू पे जो दो मैच है ना उसमें इन्होंने पांच विकेट लिए। तो ये फर्क पड़ता है वेन्यूज का, ठीक है, कि होम ग्राउंड जिनका होता है उनके लिए भाई चीज़ें बहुत आसान हो जाती है। फिर इस सोडी की हम बात करते हैं तो इस सोडी ने ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस दिखाया हुआ है और भाई वेन्यू पे तो मुझे उम्मीद नहीं थी इतनी शानदार की, लेकिन वेन्यू पे इनसे बेहतरीन रिकॉर्ड मुझे लगता नहीं है कि किसी का होगा। तो इस सोडी का ये बेहतरीन वेन्यू रिकॉर्ड वाला प्लेयर है। तो सोडी भी आपके लिए फिन एलन तो चलो कुछ लाएंगे कुछ नहीं लाएंगे, लेकिन सोडी का कंफर्म है कि बहुत ही कम लोग लेके आएंगे। अगर आप थोड़ा सा रिस्क ले सकते हो तो इस सोडी को ट्राई कर लेना, रिकॉर्ड के बेस पे, रिकॉर्ड इनका सुपर्ब है, ठीक है। उसके बाद हम बात करते हैं यहाँ पे लॉकी फर्ग्यूसन और टीम सऊदी की। देखिए दोनों इंपॉर्टेंट है लेकिन पहली बॉलिंग पे सऊदी दोनों कंडीशन में इंपॉर्टेंट है, लेकिन फर्ग्यूसन केवल इंपॉर्टेंट होगा पहली बॉलिंग पे ही। सऊदी क्या है सेकंड इनिंग में भी अच्छे खासे विकेट निकाल लेता है, लेकिन Ferguson most of the wicket death में निकालता है। Then उसके बाद हम बात करते हैं बाकी दो प्लेयर की, तो बहुत ही कम चांस है कि वो लोग खेलेंगे। अब जो सेकंड टीम है यहाँ से अगर हम बात करते हैं तो देखिए डेविड वार्नर और ट्राविस हेड यहाँ से ओपनिंग करते हुए नजर आएंगे और दोनों ये लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन है। इसका मतलब है कि पावर प्ले में आपको ग्लेन फिलिप्स देखने को मिल सकता है।
नाउ अब आपको ग्लेन फिलिप्स को टीम में कंफर्म लेना है। एक बार के लिए अगर ट्राविस हेड वगैरह नहीं खेलता तो मैं सोच सकता था कि चलो ड्रॉप कर दें, लेकिन अब तो टीम में हंड्रेड परसेंट लेना। उसके बाद यहाँ से मिचेल मार्श है, मैक्सवेल है, मैक्सवेल कैप्टनसी का या कैप्टन नहीं तो वाइस कैप्टन का बेहतरीन चॉइस होगा, क्योंकि सामने पांच पांच लेफ्टी है और मैक्सवेल के अलावा मैथ्यू शॉर्ट भी इस मैच में इंपॉर्टेंट होगा क्योंकि वो भी ऑफ स्पिनर है। तो ये चीज़ आप ध्यान रख के चलना, ठीक है। देन उनके बाद Josh Inglis team, David, Matthew Short, Adam Zampa, Josh Hazlewood, Mitchell Starc और वहीं पे पैट कमिंस, तीन सुपरस्टार प्लेयर इनके वापस आ चुके हैं। नाउ जो है विनिंग के चांसेस दोनों के आप इक्वल मान लो, फिफ्टी फिफ्टी मान लो, क्योंकि देखिए स्टार्क और पैट कमिंस के आते ही टीम का रुतबा अलग ही लेवल का चला जाता है और काफ़ी सॉलिड टीम है। यानी कि आप ये मान लो कि न्यूजीलैंड की टीम तो है ही स्ट्रॉन्ग, उसमें कोई डाउट नहीं है, लेकिन अब ये टीम को बीट करना न्यूजीलैंड के लिए आसान नहीं होगा। चलिए अब हम बात करते हैं यहाँ से मेन बॉलर्स की कि कौन-कौन चार ओवर करेगा। देखिए एक्सपेक्टेड चार ओवर्स की अगर हम बात करते हैं तो नीचे के तीनों प्लेयरों की आप चार ओवर की पूरी उम्मीद लगा सकते हो, और क्योंकि वहाँ लेफ्ट ही ज़्यादा है तो मैं जेम्पा से चार ओवर की उम्मीद लगा नहीं रहा हूँ। हालांकि चौथा ऑप्शन अगर चार ओवर कोई करेगा ना तो वो जेम्पा ही है, लेकिन मैं ज़्यादा उम्मीद नहीं लगा रहा हूँ। तो चौथे ऑप्शन में आपको मैक्सवेल, मैथ्यू शॉर्ट और एडम जेम्पा, ये तीन प्लेयर हैं जो मिलके ओवर्स करेंगे, ये चीज़ आपको ध्यान रखनी, ठीक है। पावर प्ले और डेथ की अगर हम बात करते हैं, स्टार्क, हेजलवुड और मैक्सवेल पावर प्ले में मैक्सवेल आएगा केवल कॉनवे के लिए, और डेथ ओवर्स की हम बात करते हैं कमिंस, स्टार्क और हेजलवुड, ये मिलकर डेथ ओवर्स फिनिश करेंगे और ये इनके बेंच के प्लेयर है स्पेंसर जॉनसन, नाथन एलिस और वहीं पे स्टीवन स्मिथ। नाउ अब हम बात करते हैं प्लेयरों का रिकॉर्ड न्यूजीलैंड के अगेंस्ट कैसा है और इस वेन्यू पे किस प्लेयर ने कैसा परफॉर्मेंस दिखाया हुआ है। देखिए ट्राविस हेड का दोनों जगह पहला मैच होगा, डेविड वार्नर ने मैचेस खेले हुए हैं और डेविड वार्नर का रिकॉर्ड ओवरऑल अच्छा खासा रहा है और डेविड वार्नर की जो फॉर्म है ना वो काफ़ी सॉलिड है। अभी अभी आपको मालूम होगा वेस्ट इंडीज के अगेंस्ट जो सीरीज थी उसमें भी बंदे ने बहुत अच्छी इनिंग्स खेली हुई है। तो मैं तो सजेस्ट करूंगा टीम में कंफर्म लेना, क्योंकि देखिए वैसे भी सबके पास आएगा, इवन लोगों का कैप्टन होगा, तो ड्रॉप करना सिवाय बेवकूफ़ी के कुछ नहीं है। टीम में कंफर्म लेना। ट्राविस हेड की हम बात करते हैं, बंदा बहुत ही क्लासिक और कितना क्लासिक है मुझे बताने की भी जरूरत नहीं है कि वर्ल्ड कप इसी ने छीना था, तो इंपॉर्टेंट प्लेयर है और टी ट्वेंटी का एक बेहतरीन प्लेयर है। अगर ऑस्ट्रेलिया के फेवर में टीम बना रहे हो तो ये प्लेयर आप कैप्टन मटेरियल प्लेयर है। उसके बाद मिचेल मार्श है जो एवरेज मतलब एवरेज परफॉर्मेंस इनका रहा है। मैक्सवेल की हम बात करते हैं तो मैक्सवेल इस मैच में आपके लिए कैप्टनसी का सबसे बेस्ट चॉइस होगा सामने लेफ्टीज होने के कारण, और फिर उसके अलावा ये भी आपको पता ही होगा कि मैक्सवेल भी काफ़ी अच्छी फॉर्म में नजर आया है, ठीक है। फिर जोश इंग्लिस है, विकेट कीपिंग में देखिए ऑलरेडी डिवॉन कॉनवे जैसा प्लेयर अवेलेबल है, तो मैं इनको बिल्कुल सजेस्ट नहीं करूंगा। टीम डेविड को मिनी जीएल वगैरह में ट्राई करना, मैथ्यू शॉर्ट को ट्राई कर सकते हो, केवल ग्रैंड लीग हो गई या मिनी जीएल या मैथ्यू शॉर्ट कई बार क्या है बैटिंग ऑर्डर में ऊपर भी आता है, जैसे मान लो मैथ्यू शॉर्ट ओपन कर रहा है तो फिर आप इसको आराम से टीम में ले सकते हो, लेकिन अगर नीचे मेंशन है तो इनका काम कम हो जाएगा। देन उनके बाद एडम जेम्पा है, इस टीम के अगेंस्ट इन्होंने अच्छा खासा परफॉर्मेंस दिखाया हुआ है और इस वेन्यू पे इनका ठीक ठाक सा परफॉर्मेंस है। देन उसके बाद जो हेजलवुड है, वेन्यू पे तो इनका पहला मैच होगा, लेकिन इसके टीम के अगेंस्ट इन्होंने दो मैच खेले जिसमें पांच विकेट है। स्टार्क और पैट कमिंस की हम बात करते हैं तो ये टोटली फ्लॉप रहे हैं। जो दो मेन सुपरस्टार प्लेयर है ऑस्ट्रेलिया के मेन बॉलर, वो दोनों के दोनों न्यूजीलैंड के अगेंस्ट बहुत ही गंदे तरीके से फ्लॉप हुए हैं। बाकी देखिए दोनों इंपॉर्टेंट और दोनों विकेट टेकर है। उसके बाद हम बात करते हैं बाकी प्लेयरों की, तो ये बेंच के प्लेयर है जिसमें बहुत ही कम चांस है कोई खेलेगा। एक स्मिथ को अगर ये लोग मौका दे दे, क्योंकि वर्ल्ड कप का सीन चल रहा है आपको पता ही होगा, और स्मिथ के चांसेस हाई है कि वो नहीं खेलेगा वर्ल्ड कप को, तो अगर इस मैच में वो खेलता है तो स्मिथ के लिए मस्ट नीडेड है परफॉर्मेंस दिखाना, और अगर फ्लॉप होता है तो दिक्कतें आ जाएंगी स्टीव स्मिथ के लिए। अब हम बात करते हैं गिव अवे की। देखिए सबसे पहले तो जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो चैनल सब्सक्राइब कर ले ताकि आने वाली वीडियोस उनको मिले। वीडियो को लाइक भी कर दे, मैंने बताया था ना कि तीन हज़ार लाइक्स का टारगेट इस वीडियो में आप सबके लिए रहने वाला है। नाउ अब हम बात करते हैं सबसे इंपॉर्टेंट चीज की कि इस वीडियो में जो ये गिव अवे ये आप कैसे विन करोगे। देखिए सबसे पहले तो जिस बंदे ने इस वीडियो पे पहला, दूसरा और तीसरा लाइक और कमेंट किया उस बंदे को कॉन्ग्रेचुलेशन, क्योंकि वो बंदे तीनों सौ सौ रुपये विन कर चुके हैं, ठीक है। उसके अलावा बचे ये पाँच हज़ार का गिव अवे, तो मैं आप लोगों से चार क्वेश्चन पूछ रहा हूं, अगर आपका चार क्वेश्चन बिल्कुल सही आंसर होता है तो ये पाँच हज़ार रुपये आपके हो जाएंगे। उसके अलावा भी मैं एक क्वेश्चन पूछूंगा, अगर वो आंसर आपका सही होता है तो आप लोग ईयरबड्स भी जीत सकते हो। तो ये आपके लिए गिव अवे है जो आप आसानी से विन कर सकते हो। अब क्वेश्चन मैं पूछ लेता हूँ, सबसे पहले क्लियर करते हैं ईयरबड्स का। तो इस मैच में मेरा कैप्टन रहने वाला है ग्लेन मैक्सवेल। तो आपसे मैं क्वेश्चन करूंगा कि ग्लेन मैक्सवेल के कितने फैंटेसी पॉइंट होने वाले हैं, जिसका आंसर सबसे पहले सही आएगा वो विनर रहेगा। और दूसरा जो ये पाँच हज़ार का गिव अवे, अगर मैं इसकी बात करता हूं तो मैं चार क्वेश्चन आपसे पूछ रहा हूं, जिसमें पहला क्वेश्चन है इस मैच में सबसे ज़्यादा रन कौन बनाएगा, दूसरा सबसे ज़्यादा विकेट कौन लेगा, तीसरा सबसे ज़्यादा विकेट के अलावा जैसे मान लो रन, विकेट, फैंटेसी पॉइंट, सबसे ज़्यादा फैंटेसी पॉइंट और सबसे कम फैंटेसी पॉइंट। ये चार क्वेश्चन का आंसर अगर आप सही दे देते हो तो मेरे भाई पाँच हज़ार रुपये आप लोग विन कर जाओगे। ये कंडीशन दो जरूर याद रखना, चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक करना, ठीक है। नाउ गाइस जब हम बात करते हैं टीम की, तो फाइनल टीम आपको मिलेगी Telegram Channel पे, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और कमेंट बॉक्स में मैंने दिया हुआ है। तो जो भी ऐसे यूजर्स है जो Telegram से नहीं जुड़े वो Telegram Channel को जरूर ज्वाइन कर ले ताकि फाइनल टीम उनको मिल सके। नाउ अब हम बात करते हैं हमारी टीम की, बट उससे पहले अगर भूल गए हो चैनल को सब्सक्राइब करना तो रिमाइंडर है आपके लिए, सब्सक्राइब जिन्होंने भी नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर ले ताकि आने वाली वीडियोस भी उनको मिलती रहे। फिलहाल के लिए डेमो टीम क्या है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। इन्वेस्टमेंट आपको करना है नॉर्मल, चाहे कोई सी भी टीम बैटिंग करे चाहे कोई सी भी टीम बॉलिंग करे, लेकिन ये चीज़ ध्यान देना इन्वेस्टमेंट आपको सेवन फोर में करना है, चाहे आप कहीं पे भी खेलो, लेकिन सेवन फोर में मेरा खुद का इन्वेस्टमेंट होगा तो मैं आपको वही सजेस्ट करूंगा। सबसे पहले विकेट कीपिंग की हम बात करते हैं, साइफर्ट वगैरह खेलेगा नहीं, मैथ्यू वेड और इंग्लिश, मैथ्यू वेड भी नहीं खेलेगा, इंग्लिश अदर ऑप्शन है, लेकिन कॉनवे ज़्यादा बेस्ट होगा तो मैंने कॉनवे को पिक किया हुआ है। बैटिंग सेक्शन में आप लोग आओगे तो बैटिंग सेक्शन में ग्लेन फिलिप्स को मैंने लिया हुआ है, क्योंकि जो ग्लेन फिलिप्स है अब जो है बहुत इंपॉर्टेंट हो चुका है। उसके बाद यहाँ पे आ, मैंने पिक किया हुआ है डेविड वार्नर को और हमारे ट्राविस हेड को। मिचेल मार्श मैं टीम में जब लूँगा जब टीम बैटिंग करेगी। फिलहाल के लिए मैं ऑस्ट्रेलिया की बॉलिंग के बेस पे टीम बना रहा हूँ कि ऑस्ट्रेलिया बॉलिंग करेगी। बाकी जो चेंजेस होंगे मेरी टीम के अंदर वो मैं आपको इन्फॉर्म कर ही दूंगा। उसके बाद ग्लेन मैक्सवेल को मैंने टीम में इंक्लूड किया हुआ है, मिचेल सैंटनर को और रचिन रविंद्रा को। बॉलिंग में आ जाइए, बॉलिंग में आने के बाद यहाँ पे आपको पिक करना है सबसे पहले टीम सऊदी को, क्योंकि दोनों कंडीशन में इंपॉर्टेंट है, चाहे बैटिंग आए चाहे बॉलिंग आए। उसके बाद जोश हेजलवुड, मिचेल स्टार्क और पैट कमिंस। ये फिलहाल के लिए मेरी डेमो टीम है जो कि ऑस्ट्रेलिया की पहली बॉलिंग के बेस पे है। अगर ऑस्ट्रेलिया बैटिंग करती है तो टीम में चेंजेस होंगे।
उस केस में तो मैं फर्ग्यूसन वगैरह को भी लूँगा। कैप्टन मेरा इस मैच में स्मॉल लीग में रहने वाला है ग्लेन मैक्सवेल, और वाइस कैप्टन की अगर मैं बात करता हूँ थोड़ा रिस्क मैं ले रहा हूँ, ठीक है, बाकी रिस्क नहीं बोलूँगा मैं इनको। वीसी मेरा वार्नर है, ठीक है, रिस्क तो बिल्कुल नहीं है, मतलब लोगों का कैप्टन जिसको मैंने वीसी बना रखा तो रिस्क तो नहीं है। बाकी हाँ, कैप्टनसी अगर आप चेंज करना चाहो तो जैसे कि आप जैसे वार्नर को ही कैप्टन कर दिया, वीसी इसको कर दिया, ये भी कर सकते हो अगर आप चाहो तो, ठीक है। फिलहाल मेरा कैप्टन ग्लेन मैक्सवेल, और उसका रीज़न आपको पता होगा कि क्यों मैं कर रहा हूँ। और वीसी मेरा वार्नर है, उसकी फॉर्म प्लस वार्नर आपको पता ही है कैसा प्लेयर है। अदर साइड वीसी में हैजलवुड, स्टार्क और कमिंस है जो डेथ में आके विकेट्स निकाल सकते हैं। तो ये मेरी डेमो टीम है, और बाकी जो भी मेरी टीम में चेंजेस होंगे मैं इन्फॉर्म कर दूंगा। और ये बात भी ध्यान देना, अगर मैंने कैप्टन और वाइस कैप्टन नहीं दिया आपको तो जो मैं वीडियो में कैप्टन वाइस कैप्टन दे रहा हूँ वही मेरे कैप्टन वाइस कैप्टन रहने वाले हैं। तो टेली जो भी मतलब वीडियो देखेंगे उनको फ़ायदा कंफर्म रहने वाला है, ठीक है। बाकी जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब करें, फाइनल टीम के लिए टेलीग्राम ज्वाइन करें और गिव अवे में जरूर पार्टिसिपेट करें। थैंक यू दोस्तों, इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।